और आज की तारीख में जो तीसरी बार प्रधानमंत्री मोदी गद्दी पे बैठे हैं, तो इसमें सबसे महत्वपूर्ण भूमिका जनधन अकाउंट की है। तो वो जो उनके बाप बता के गए थे, वो 2014 तक वो चोरी चल रही थी कहीं, तो वो जो तीस बत्तीस लाख करोड़ रुपए गरीबों के उसमें ट्रांसफर हुए, तो आप उसमें से पचासी लाख अगर निकालिए तो करीब करीब सत्ताईस अट्ठाईस लाख करोड़ रुपए वो लोगों के खाते तक पहुंचे।
कि मोदी ने भारत को बदला कैसे, जनधन अकाउंट, नोटबंदी और डिजिटल इंडिया। आज महत्वपूर्ण इन तीन चीजों पर हम लोग समझने की कोशिश करेंगे कि पूरा भारत को एकदम से बदल देने वाला ये शख्स, जिसकी दीवानगी भारत को बदलने को लेकर के है, उसे खत्म करने की साजिश क्यों है?
देखिए हाँ।
आपको सर क्यों लग रहा है कि जनधन योजना से इस देश को बदलने की, फिर डिजिटल, फिर उसके बाद नोटबंदी और फिर डिजिटल इंडिया, इन तीनों चीजों से कैसे बदले?
हाँ, हाँ, वो नहीं अभी आ, आ, हाँ हाँ मनीष जी मैं बताता हूँ। अभी आपको जो पहले जनधन अकाउंट में बात कर लें, जो तिरपन करोड़ जनधन अकाउंट खुले और आज की तारीख में जो तीसरी बार प्रधानमंत्री मोदी गद्दी पे बैठे हैं, तो इसमें सबसे महत्वपूर्ण भूमिका जनधन अकाउंट की है, क्योंकि फिर मैं कह रहा हूं कि वो वो जो कारण है उसमें 28 लाख करोड़ रुपए, और मैं 28 लाख करोड़ नहीं, ये वैसे तो तीस बत्तीस बत्तीस तैतीस लाख करोड़ रुपए ट्रांसफर हुए हैं, लेकिन जरा उसमें से 85 परसेंट तो आप अलग कर लीजिए जो rahul gandhi के बाप आगे बता गए थे उन बहुत पहले उन दो हजार उन्नीस सौ पचासी अट्ठासी में जब वो रहे थे प्रधानमंत्री, पचासी में तो बने थे मनीष जी, उसके बाद उन्होंने दो तीन साल रहने के बाद बताया था कि हम जो पैसा भेजते हैं पंद्रह पैसे में जाता, पचासी पैसे चोरी हो जाता है।
पचासी में। हम्म।
तो वो जो उनके बाप बता के गए थे वो 2014 तक वो चोरी चल रही थी, कहीं वो चोरी कहीं रुकी हो तो इसका कहीं कोई प्रमाण नहीं है। तो वो जो तीस बत्तीस लाख करोड़ रुपए गरीबों के उसमें ट्रांसफर हुए, तो आप उसमें से पचासी लाख अगर निकालिए तो करीब करीब सत्ताईस अट्ठाईस लाख करोड़ रुपए वो लोगों के खाते तक पहुंचे। ये है सबसे खास बात। और तो मैं जो जनधन अकाउंट की बात कर रहा था, तब मेरी मैंने भी कहा था कि ऐसा तो नहीं कि narendra modi खाली हरामखोरी करने के लिए देंगे, होगा तो जरूर उनके दिमाग में कोई प्लान निश्चित, और वो प्लान क्या था आपको पूरा देश देख रहा है। तो प्रधानमंत्री मोदी इस तरह से कोई काम करते नहीं है। और जो आप दूसरी अभी पूछे, मैं उस पर बताता हूँ, उसका एक ही चीज दर्शक समझ जाएंगे कितना बड़ा फर्क पड़ा था कि ये हुआ आपका जनधन अकाउंट का, तो ये सबसे बड़ा कारण था। और जो आपने मनीष जी नोटबंदी की बात की, वो अब भी ये बलबिलाते हैं जितने विरोधी है, खासकर इंडी गैंग के, उसमें एक तथ्य बताता हूँ, नोटबंदी में तो पूरी किताब लिखी जा सकती है, उसके क्या फ़ायदे और क्या किस तरह से क्या षड्यंत्र था। कि याद करिए मनीष जी, उसमें जो एक आदमी उसने पाकिस्तान में आत्महत्या कर ली थी और वो यहाँ की नोटबंदी लागू होने के बाद, यानी वो मेरे ख्याल से 8 नवंबर को यहाँ लगी थी, उसके कुछ ही दिन बाद उसने मतलब नोटबंदी का वो 50 दिन का पूरा दायरा पूरा नहीं हुआ था, उससे पहले ही उसने अपनी बिल्डिंग से कूदकर कराची में आत्महत्या कर ली थी। उसका नाम था जावेद खनानी। और जावेद खनानी कितना महत्वपूर्ण व्यक्ति था, जरा ये भी समझे दर्शक कि जावेद खनानी जो था मनीष जी, वो वो आ, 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 पाकिस्तान के अंदर वो जो मनी ट्रांजैक्शन होता है या जो आप विदेशों से पैसा आता है, एक तरह से हवाला का काम करने वाला कर लीजिए या मनी, उसको क्या कहूँ मैं, जो एक, हाँ उसको हवाला ही, हवाला का ही मेन काम करने वाला था, लेकिन वैसे उसके आधिकारिक रूप से उसने लाइसेंस भी ले रखा था। तो मनीष जी 40% ट्रांजैक्शन जो है वो उसकी कंपनी से होता था, जो पैसा विदेश से आता जाता था। तो 40% का मतलब दर्शक ये समझे कि 40% का मतलब कि केवल पाकिस्तान का पूरा पैसा वही करता था, क्योंकि बाकी जो 60% था वो तो सरकारी बैंकों के ज़रिए होता था। वो सरकारी बैंकों का जो लेन देन होता था, जो मैं पूरे पैसे की बात कर रहा हूँ, तो चालीस से चालीस पैंतालीस परसेंट उसका जाता था, तो पूरा पैसा वो संभालता था। और उसका बताते हैं कि लाखों करोड़ों रुपए जो है वो छपे रखे थे जो पाकिस्तान में, वो सब नाश हो गए थे, उसके खत्म हो गए थे। और वो बड़ा बहुत बुरी तरह से गया था और उसको लगा था कि अब मर जाने के अलावा कोई कारण, कोई दूसरा चारा नहीं है, और वो कूद के मर गया था। दर्शकों को कहूँगा जरा जावेद खनानी डालिएगा गूगल में, आपको पूरी हिस्ट्री आ जाएगी। और कितनी तैयारी थी यहाँ पे हिंदुस्तान की कि उसकी आत्महत्या से पहले उसका भाई जो अमेरिका में बैठा था उसकी गिरफ्तारी एक दूसरे कार, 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 कारण से हुई थी, यानी वो भी रिलेटेड तो अपराध से ही जुड़ा हुआ था, लेकिन था उसी के धंधे का आदमी, वो अमेरिका में पकड़ लिया गया था, उसको 10 साल की सजा हुई है। तो इस तरह से ए, एक और जो सबसे खास बात है मनीष जी, जिसपे ये हमारे यहाँ खैराती बात नहीं करते, कि जरा गौर करिएगा कि अक्टूबर 2016 जिस दिन, नवंबर 2016 जिस दिन नोटबंदी लगी है, उस दिन पा, पाकिस्तान का रुपया किस रेट पे था डॉलर के मुकाबले और आज किस रेट में है, और आपको सारा फर्क समझ में आ जाएगा। उस समय मेरे ख्याल से हिंदुस्तान के एक रुपए के बराबर में अगर आप बात करिए तो वो एक रुपये चालीस चालीस पैसे का था पाकिस्तानी रुपया, एक रुपये तीस पैसे, एक रुपये पैंतीस पैसे का था। और आज की तारीख में हिंदुस्तानी रुपए के मुकाबले पाकिस्तान का जो रुपया है वो मनीष जी आ है करीब करीब तीन रुपए तीस पैंतीस, तीन रुपए तीन या पैंतीस पैसे, यानी दो रुपए उसकी बढ़ गई है कीमत। और हम ये हम लोग कीमत बढ़ गई है कह रहे हैं, कायदे से उसकी दो रुपए और औकात गिर गई है उसके रुपए की, और वो तीन रुपए पैंतीस पैसे का हो गया है हमारे एक रुपए के बराबर। तो वो जो आपने इसकी बात करी जनधन खाते की और दूसरी बात करी जो नोटबंदी की, तो ये दोनों फैसले हिंदुस्तान के इतिहास में हमेशा याद किए जाएँगे और आज नहीं सौ साल बाद भी याद किए जाएँगे कि एक इतना बड़ा फैसला इस तरीके से लागू हुआ था और देश की उसने काया बदल दी थी।
मतलब आप कह रहे हैं कि पाकिस्तान के भिखारी हो जाने में सबसे बड़ी भूमिका नोटबंदी की है।
नोटबंदी नोटबंदी के।
जिस नोटबंदी को ये चिदम्बरम गैंग ने कहा फेल्योर है, जिस नोटबंदी को आज तक ये मान रहे हैं कि ये फेल्योर है।
हाँ। ये बेशरम आज भी कहते हैं, ये बेशरम आज भी कहते हैं क्योंकि इनका आका तो तबाह हो गया उसमें, इनका आका तबाह हो गया, बाकी वहाँ हमारे जो फाइनेंशियल क्रेडेंशियल हैं वो देख लीजिए और वहाँ पाकिस्तान के देख लीजिए। और मैं जरा बता देता हूँ, और फिर वही वाली बात है मनीष जी, हम लोग बड़े छोटे आदमी हैं, सामान्य आदमी है, मिडिल क्लास आदमी है, अन्यथा चिदम्बरम अगर मेरे सामने आ जाए तो चिदम्बरम से मैं कहूँ कि तुम किस आधार पर और कौन सा तुम तराजू लेके बैठते हो जो बताते हो कि 2016 के बाद बड़ी तबाह हो गई अर्थव्यवस्था, कहीं कोई तराजू बताओगे? मैं कुछ बता देता हूँ मनीष जी, जरा हिंदुस्तान की फॉरेन करेंसी की बात करिए तो वहाँ पे आपके एक सौ दो हजार, मैं अब इनके इनके दस साल का पूरा खर्रा लेके बैठ कर बताता हूँ कि उस समय जो हिंदुस्तान की जो फॉरेन करेंसी थी 2004 में, जिस समय अटल जी गए तो वो थी 113 डॉलर, 113 अरब डॉलर थी। और ये जब ये यहाँ से गए 2014 में तो थी 304 अरब डॉलर। ये जरा गौर करिएगा कि 113 अरब, 113 अरब डॉलर, 304 अरब डॉलर, और आज की तारीख में मनीष जी जो है मैंने कहीं नोट किया था कि 675 अरब डॉलर। तो जरा गौर करिए कि कितना बड़ा है हिंदुस्तान 2014 से 2024 के बीच में। और इसका जरा अंतर समझिए कि इन्होंने ये 10 साल में जो बढ़े थे ये एक सौ इक्यानबे डॉलर, एक सौ इक्यानबे अरब डॉलर बढ़े थे, और हिंदुस्तान जो ये मोदी के शासन में बढ़ा है ये बढ़ा है 371 अरब डॉलर। कहीं कोई मुकाबला कर सकते हो? तुम्हारा बढ़ा एक सौ इक्यानबे और हिंदुस्तान मोदी शासनकाल में 371 अरब डॉलर बढ़े हैं, तो कहीं कोई तुलना ही नहीं हो सकती कि जिस एक तरह से जिस रफ्तार से भारत बढ़ रहा था 2004 से 2014 के बीच में, 2014 से 2024 में उससे दुगनी रफ्तार से ये एक पैमाना है जो सबसे महत्वपूर्ण होता है आपकी विदेशी मुद्रा का भंडार। और उसके अलावा मनीष जी जो खास बात है कि स्वर्ण गोल्ड रिजर्व वो आपकी आर्थिक स्थिति बता देता है कि देश किस आर्थिक हैसियत में है। तो जरा दर्शक समझें कि 2004 में जब अटल जी छोड़कर गए तो 360 मीट्रिक टन सोना था, और वो जब ये गए congress गई 2014 में तो पाँच सौ सत्तावन मीट्रिक टन सोना था, यानी करीब करीब एक सौ सत्तानबे मीट्रिक टन सोना बढ़ाया था congress ने अपने शासनकाल में। और आज की तारीख में वो सोना जो है मनीष जी, वो है करीब करीब 840 टन, और ये बढ़ाया है तो ये इन्होंने बढ़ाया था एक सौ सत्तानबे टन और मोदी ने बढ़ाया है दो सौ चौरासी टन सोना। तो कहीं किसी किसी पैमाने पर तो आकर के नहीं खड़े होते हो जिसपे कहा जाए कि ये जो ये रोया करते हैं, गाया करते हैं। एक्चुअली क्या है जो मनीष जी, कभी कभी वो आप वाली बात मुझे याद आ जाती है, क्योंकि वो वो पंचायतें केवल न्यूज चैनलों पे होती हैं कि न्यूज चैनलों में पढ़ा लिखा आदमी नहीं चाहिए। ये बात सनसनी बात बिल्कुल सही कहता था, बिल्कुल ठीक कहते हो। अन्यथा ये कहीं ये जब बैठ के इस पे गाते हैं कि अर्थव्यवस्था तबाह हो गई, तो जरा इनसे चार पांच ही मैं मानक है, चार पांच पैमाने ऐसे हैं जिन पे इनसे पूछ लो कि जरा इस पे ये क्या, ये कैसे है और हिंदुस्तान आज की तारीख में यहाँ क्यों खड़ा है, तो उसकी ये बात ही नहीं करते।
बिल्कुल, तब सोचिए कि इस देश का गृह मंत्री और इस देश का वित्त मंत्री की कुर्सी पर एक कैसा निठल्ला बेवकूफ बैठा था जिसने मजाक उड़ाया था डिजिटल इंडिया का। सर, पॉइंट दर पॉइंट इसे समझेंगे कि इस आदमी की प्लानिंग कितनी बड़ी थी। पहले जनधन योजना, उसके बाद नोटबंदी और फिर डिजिटल इंडिया। यदि जनधन योजना पहले नहीं लाते तो नोटबंदी यदि करते तो वो हाहाकार मच जाता कि जिसके पास बैंक अकाउंट ही नहीं है वो कैसे पैसा जमा करेगा। इसका मतलब है कि जब मोदी नोटबंदी कर रहे थे उससे पहले जनधन योजना क्यों लाना जरूरी है, पहले जनधन आया और फिर नोटबंदी के बाद डिजिटल इंडिया क्यों आया। इसका मतलब है कि डिजिटल इंडिया की प्लानिंग जनधन योजना के पहले हो चुका हुआ था। इतनी दूरदर्शी प्लानिंग थी।
हम्म।
कुछ लोग कह रहे हैं कि 2000 का नोट फिर क्यों लाया, क्यों खत्म किया। 2000 का नोट लाना बहुत जरूरी था और उसे फिर खत्म किया जाना भी बहुत जरूरी था।
उस समय
सर जरा परत दर परत ये बताइएगा कि क्यों पहले सबसे पहले जनधन योजना, फिर नोटबंदी, फिर डिजिटल इंडिया, और इससे पूरा भारत का कायाकल्प कैसे हो गया।
ओका नहीं, वो जो पूछ रहे हैं मनीष जी, उसी में उसका इसका उत्तर भी छुपा है कि वो 2000 का नोट, 1000 का नोट बंद करके 2000 का नोट लाए थे। तो आज की तारीख में दो, आज की तारीख में आपको कहीं 2000 का नोट नजर आता है? 2000 का नोट खत्म हो गया। वो उस समय इतनी जिस तरह से उसको लागू किया था, तो एक तो मार्केट चलाने के लिए पैसा चाहिए था, 2000 का नोट इसीलिए था, वो बड़ी बड़े लेन देन के लिए था और उसकी भूमिका थी, 2-3 साल के अंदर उसको खत्म कर दिया गया। और मैं बता रहा हूं कि आप जरा गौर करिए, आपकी तो थोड़ा झटका हो गया है कि narendra modi का और शासन चलेगा तो ये 500 का नोट भी खत्म होगा, ये डिजिटल इंडिया ही चलेगा, ये धीरे धीरे ये भी जाएगा। तो वो जो मनीष जी ने कहा कि सबसे पहले जनधन, उसके बाद नोटबंदी और उसके बाद डिजिटल इंडिया, लेकिन उससे पहले उससे पहले जो एक बहुत महत्वपूर्ण पैमाना था वो है जीएसटी को लाना।
नोटबंदी, डिजिटल
2016 में खत्म होता है नोटबंदी और 2017 में जीएसटी आ जाता है। तो वो बिल्कुल सही बात कही आपने कि वो चरणबद्ध तरीके से वो आगे बढ़ रहे थे और बहुत बेहतरीन तरीके से आगे बढ़े और आज देश कहाँ खड़ा है।
बिल्कुल, इसीलिए इस चीज को समझिएगा कि यदि हर भारतीय का अकाउंट नहीं होता तो नोटबंदी पर इस देश को तोड़ दिया गया होता। हर भारतीय, इससे क्या फायदा हुआ कि मैं तो ये भी मानता हूं कि कुछ लुटेरों के पैसे कुछ गरीबों के मिले, उसने अपने अकाउंट में जमा करवाए, तो चलो ठीक है, कुछ राक्षस जो लुटेरे थे उससे कुछ गरीबों को फायदा हो गया। किस लिए? उस जनधन योजना से उन्हें भी कुछ फायदा।
ना नहीं मनीष जी इन, मनीष जी ये जो कहते हैं तो मेरा तो अपना मानना है और ये जरा आके साबित कर दें कि उस जो नोटबंदी का फैसला था उससे किसी गरीब का एक रुपया नहीं डूबा है, एक रुपया नहीं डूबा है, क्योंकि वो तो तत्काल जाके ऐसे जाके कैश करा रहा था, उस, उसको कौन सा देने में समस्या थी?
एक रुपए।
समस्या तो उनकी थी ना जिनके बोरों में रखे थे, बक्सों में रखे थे, पलंग के अंदर रखे थे, छिपा के रखे थे, उनके लिए थी। उसने जाके या तो बैंक में जमा कराया और या या फिर निकाल के पैसे ले लिए। तो उसके बाद दो चार पांच दस नोट होते थे, उससे ज्यादा नोट का कोई सवाल ही नहीं पैदा होता। तो किसी गरीब का कोई नुकसान नहीं हुआ था, ये हवा में तीर मार रहे थे। और सबसे खास बात, सारी बहस मनीष जी खत्म कर दीजिए कि मैं ये जो नोटबंदी है ये सही थी या गलत थी, इसने लोगों को तबाह किया या आबाद किया, इसका एक ही पैमाना है कि देश का सबसे बड़ा राज्य Uttar Pradesh और उसका चुनाव हुआ था नवंबर 2016 में इन्होंने नोटबंदी लगाई और फरवरी मार्च में Uttar Pradesh का चुनाव हुआ था और वो रिजल्ट आया था कि भूतो न भविष्यति, कि मतलब उतना वैसी उतनी सीटें तो किसी को मिली ही नहीं थी, 325 सीटें मिली थी भाजपा को। तो ये जो कहते हैं मूर्ख कि ये नोटबंदी ने तबाह कर दिया, तो वास्तव में ये कहते ठीक है मनीष जी, मैं इनकी बात से सहमत हूँ कि नोटबंदी ने इनको तो तबाह कर ही दिया, ये जो ये जो सपने देख रहे थे वो काम खत्म हो गया इनका।
ये सब चीजें याद दिलाने की जरूरत है कि लोग स्मृति उनकी कमजोर हो जाती है, तब कहने लगते हैं इस मोदी को जाना ही होगा। तब समझिएगा इस मोदी ने क्या कुछ बदल दिया इस जनधन, नोटबंदी, जीएसटी और डिजिटल इंडिया से कि आज हम और आप फूल का दस रुपए का माला भी खरीदते हैं तो उस डिजिटल इंडिया से, और वो माला जो बेचने वाली होती है उसके पास भी वो बारकोड मौजूद होता है।
और,
और
और एक और चीज बता दूं मनीष जी, जो आम आदमी के मतलब की है, और वो वो नोटबंदी और इसी उसका ज्यादा जनधन खाते से तो लेना देना नहीं है, लेकिन हाँ नोटबंदी से उसका बहुत बड़ा लेना देना है, या बाकी डिजिटल इंडिया के लेन देन से लेना देना है कि कि आम आदमी का भला क्या हुआ है।
याद करिए, अभी भी आते हैं congress के प्रवक्ता आते हैं, बड़ी बेशर्मी से वो कहते हैं कि अरे इलेक्ट्रिफिकेशन की बात करते हैं मोदी की, मैंने बिजली अट्ठारह हज़ार गाँवों में पहुँचा दी, लेकिन छह लाख कितने हज़ार, छह लाख कितने हज़ार गाँव, वहाँ पर तो बिजली हम ही ने पहुंचाई थी 2014 से पहले तक। मोदी ने तो खाली जो है आठ, अट्ठारह हज़ार गाँवों में पहुंचाई है। और उस समय जो भाजपा के प्रवक्ता हैं, वो भकुआ बने बैठे रहते हैं मनीष जी, जैसे वो कोई आसमानी किताब की कहानी सुन रहे हैं, उनको कुछ मालूम ही नहीं है, दाएँ बाएँ साएँ। अरे उनका गिरेबान पकड़ के बताना चाहिए कि ये मनीष जी congress की ठगी का बड़ा पुराना ज़रिया था कि वो कुछ कहानी कुछ और होती थी, बताती कुछ और थी। ये बिल्कुल सही बात है कि जिस समय narendra modi ने इस देश में सत्ता संभाली तो केवल अट्ठारह हज़ार गांवों में बिजली नहीं थी, बाकी पूरे देश के गांवों में बिजली थी। ये ये कागज़ पे एकदम सही है। लेकिन उन नहीं अठारह हज़ार नहीं, वहाँ पर मनीष जी आ, कम से कम सात हज़ार, सात करोड़, मैं फिर कह रहा हूँ कि सात करोड़ घर इस देश में ऐसे थे जिन घरों में बिजली नहीं थी। ये सबसे बड़ा अंतर था। और सात करोड़ को आप 140 करोड़ से मत जोड़िएगा। उस समय देश के अंदर जो है कुल 25 या 26 करोड़ घर घर जो थे वो थे, और उनमें से सात करोड़ घरों में बिजली नहीं थी। ये थी असलियत इस देश की। उसकी बात कांग्रेसी नहीं करते। वो आज भी मैं कल परसों देख रहा था, वो सुप्रिया श्रीनेत और सुधांशु त्रिवेदी जैसे विद्वान प्रवक्ता है, उन पर चढ़ वही थी कि हमने तो केवल अट्ठारह हज़ार गाँव तो बिजली पहुँचा दी, और सुधांशु त्रिवेदी भी कोई उसका जवाब नहीं दे रहे थे कि कम से कम सात करोड़ घर जो थे वहाँ पे बिजली नहीं थी। और मैं इसलिए इसको बता रहा हूँ क्योंकि मैं तो मनीष जी याद होगा 2022 का जब इस समय Uttar Pradesh का चुनाव हो रहा था, उस समय Uttar Pradesh की स्थिति सबसे भयानक थी कि वहाँ पर 50 परसेंट यहाँ दो करोड़ पैंसठ लाख घर, कुल घर हैं, और उनमें से एक करोड़ पैंतीस लाख घरों में बिजली थी ही नहीं, यानी आधे Uttar Pradesh में बिजली नहीं थी। मैं अक्सर अपने डिबेट में याद दिलाता हूँ, तो Uttar Pradesh में थी, इसकी वजह से मुझे पूरे देश का आंकड़ा ध्यान में है। तो आज की तारीख में उन सारे घरों में बिजली है। अब वो इक्का दुक्का कहीं रह गई हो रह गई, अन्यथा कायदे से बिजली पूरे देश में है। और आज की तारीख में बिजली इस बात की समस्या, इस बात पर चर्चा नहीं होती कि कैसे बिजली घरों में पहुंचाई जाए। अब बात ये हो रही है कि किस तरह से बिजली 24 घंटे पहुंचाई जाए, ये चर्चा है। और ये अंतर आया है 2014 से 2024 के बीच में कि 2024 तक ये होता था कि वो छह करोड़ घर, छह करोड़ घर का बहुत बड़ी संख्या है, छह करोड़ घर ये तरसते थे कि हमारे यहाँ बिजली कब आएगी। आज इस बात के लिए तरसना बंद है। और मेरे ख्याल से वो जो सूर्य घर वाली भी योजना शुरू की है मनीष जी, उसके बाद तो वो काम ही खत्म हो जाएगा।
बिल्कुल, सिर्फ बिजली, ये आज तक इनके खैराती ये नहीं साबित कर पाए कि कन्याकुमारी से कश्मीर तक, कामाख्या से लेकर कच्छ तक देश के किसी गांव में ये साबित कर दे कि इस गांव में बिजली नहीं है। इस खैराती निर्लज्जों को चाहिए था कि इस पर खबर करते कि मोदी को झूठा साबित कर देना है कि कक्ष से कन, कक्ष से कामाख्या तक और कन्याकुमारी से कश्मीर तक किसी गांव में बिजली नहीं है। ये खबर इनकी होनी चाहिए थी। इतनी बड़ी चुनौती थी।
गांव नहीं, गांव नहीं, घर में, घर में नहीं, किसी घर में
वही मैं कह रहा हूं, घर में सोचिए इतना बड़ा कायाकल्प, सड़कों का ऐसा जाल कि कहते हैं ना कि जब सड़क आप किसी जिस जगह पे पहुंचने में आपको घंटों लग जाते हैं थे, उस जगह में आप मिनटों में पहुंचते हैं। क्या कुछ बचत होती है।
नहीं, घर घर का मनीष जी एक, एक आंकड़ा और बता दूंगा, ये तो सब बताता कि बड़ी बड़ी बनी है सड़कें, बड़ी बनी मोदी सरकार में बनी और congress में कम। अब जरा गौर करिए कि मैं फिर कहूंगा कि गूगल है सबके पास, जाकर आप लोग सर्च कर लीजिएगा कि congress शासनकाल में साठ हजार किलोमीटर सड़कें उसके साठ साल के शासनकाल में बनी है। साठ साल के, वो जो पूरा बाप दादे का rahul gandhi और rahul gandhi के बाप दादों की जब सरकारें रही, वो सारा कार्यकाल मिलाकर, और उसके बाद नरसिंहा राव भी मिला लीजिए और मनमोहन सिंह को भी मिला लीजिए, ये मिलाकर करीब अट्ठावन से साठ साल होते हैं। और उन साठ सालों में साठ हजार किलोमीटर सड़कें जो नेशनल हाईवे जिसको कहते हैं वो बनी थी। और आज की तारीख में हिंदुस्तान में दस साल के मोदी शासनकाल में जितनी सड़कें कांग्रेसियों ने साठ साल में बनाई थी, उससे ज्यादा करीब करीब पैंसठ हजार किलोमीटर सड़कें narendra modi की सरकार ने दस साल में बनवा के दी हैं। तो अब साठ साल और दस साल और काम है छह गुना, तो अपने आप लगा लीजिए अनुमान कि किस हिसाब से काम पहले होता था और अब कितना हुआ है।
बिल्कुल। आप और ये चीजें कहां से पैसे के, मनमोहन सिंह कहते पैसे पेड़ पे नहीं उगते। एक साथी लिख एक साथी लिख रहे हैं मनीष जी गलत बोल रहे हैं, पाकिस्तान को भिखारी नहीं बनाया, congress पार्टी भिखारी बन गई नोटबंदी करते।
हाँ, ये बड़ा फेमस हुआ था बिल्कुल।
ये बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट है। देखिए कुछ व्यूअर्स लिख रहे हैं जब तक पंद्रह लाख नहीं देगा मोदी उसे हम जाने नहीं देंगे। ये प्रेम की वो वो पराकाष्ठा की भाषा है जो चीजों को समझ रहे हैं।
<laughs>
हमने विश्लेषण इसीलिए करने की कोशिश की। सोचिए तीन सौ सत्तर खत्म होने के बाद जिस कश्मीर में कभी ऐसा संभव नहीं था, लोग कांपते थे वहां जाने से, उस कश्मीर का कायाकल्प हो गया। ये भी तो बहुत
और नहीं, और, और मनीष जी पैंतीस करोड़ लोग हैं आज की तारीख में, तीस से पैंतीस करोड़ की, तीस से पैंतीस करोड़ के बीच में की संख्या है जो पांच लाख रुपए तक का जिनको फ्री इलाज मिलता है, पैंतीस करोड़। ये, ये जरा गौर करिए। और ये लक्ष्य जो है पचास करोड़ का है कि पचास करोड़ लोगों को इसके अंदर लाना है। और अब तो जो सत्तर साल की उम्र सीनियर सिटीजन है, वो वो उनके ऊपर किसी तरह की कोई पाबंदी नहीं, हर सारे किसी प्रकार की कोई लिमिटेशन नहीं, कोई शर्त नहीं है कि ये होना चाहिए वो होना चाहिए। सत्तर साल के ऊपर हर व्यक्ति इस देश का वो आयुष्मान योजना के अधीन है। तो मेरा मनीष जी जरा इस पर कहना दूसरा है, इसको लोग समझते नहीं है और उसको बड़े हल्के में ले लेते हैं क्योंकि बड़ी सामान्य तरीके से मिल गई है कि 2014 यानी सड़सठ साल तक जरा congress बताए कि उसके समय में कितने लोगों को इस तरह की सुविधा दी जा रही थी। एक भी आदमी को नहीं थी मनीष जी, एक भी आदमी को सुविधा नहीं थी और वो आज की तारीख में 35 करोड़ लोगों को सुविधा है। और ये छोटी सुविधा नहीं, जिसको जिस गरीब पे पड़ती है वो जानता है कि पांच लाख रुपए तक का इलाज तो पांच लाख लाख रुपए तक का इलाज तो वो समझिए उसका तो वो तो तर जाता है बिल्कुल, उसको कहीं किसी प्रकार की चिंता अपने स्वास्थ्य को लेकर नहीं होती। और उसको उसको और उसको ये खैराती ख्याति ये बिल्कुल बात ही नहीं करते इसके बारे में, ये ऐसे बात करते जैसे वो कुछ हुआ ही नहीं।
बिल्कुल जी।
तो ये क्या कहूँ इनकी जाहिलों को।
और सबसे बड़ी बात उससे बड़ी कि जिस कोरोना काल में पूरी दुनिया तबाह हुई, विकसित से विकसित देश, उसमें भारत ने लड़ना सीख लिया। और आज ये दावा हो रहा है कि डिजिटल इंडिया के बाद ये जो आप और हम आज ये भी एक माध्यम बन गया कि मैंने पत्रकारिता के मेन स्ट्रीम MEDIA की नौकरी छोड़ी चुनौती लेकर के, और आज न सिर्फ हम एक नैरेटिव को काट, एक देश विरोधी नैरेटिव को हम और आप मिलकर के काटने की एक कोशिश कर पा रहे हैं, ये एक माध्यम भी हो गया है रोजगार का। और आज बड़े पैमाने पर लोग यूट्यूब से, Facebook से न सिर्फ परिवार चला रहे हैं, मनोरंजन जो फिल्म इंडस्ट्री थी और जो एक फरेब का जो खेल था उसे भी कंट्रोल किया। गांव-गांव में मनोरंजन का एक साधन हो गया है ये, रोजगार और मनोरंजन का साधन।
नहीं, अब मनीष जी जरा, अब जरा इसका, अब वो फिर वहीं आ जाए जहां हम लोगों ने शुरू किया था कि ये पूरा जो अभी हम लोगों ने एक तरह से समझिए केवल उड़ता उड़ता बताया है, कहीं इससे बड़े गहराई में नहीं गए हैं कि अब उन लोगों से सवाल है जो ये राष्ट्रवाद का और हिंदुत्व का नकाब ओढ़े खड़े हैं कि हर बात पे मोदी अब जाना चाहिए, तो मोदी निश्चित जाना चाहिए।
ये बदल
मैं भी आपकी बात सहमत हूं, लेकिन जरा इसके इसके मोदी के स्थान पर उस आदमी का नाम बताओ जिसने जितना अभी हम लोगों ने बात की है इसका उसने चार आने भर यानी चौवन्नी ट्वेंटी फाइव परसेंट भी उसने किया हो या करके उसकी कोई योजना हो। और जहां तक रही बात इस इंडी गैंग की, तो ये तो इसको मैं एक पैसे एक परसेंट भी नहीं मानता, और ना इन्होंने अपने अपने कर्मों से ऐसा कोई परिचय दिया है मनीष जी। ये इनका पूरा चुनावी कैंपेन अगर उठाकर देख लीजिए इस इंडी गैंग का, तो इनका इंडी गैंग का जो कैंपेन था वो जात की जनगणना, वो खटाखट खटाखट रुपया वापस ट्रांसफर कर देंगे और वो ले देके वो संविधान वाला आरक्षण हटा देंगे। एक भी कोई ऐसा काम नहीं था जिससे पूरे देश को तकदीर बदलने वाली बात हो या पूरे देश को कहीं कोई राहत मिलने वाली बात हो। इनका कोई लेना ही देना नहीं है इस तरह की सोच की। और सबसे खास बात यह है कि अब अमेरिका जिस तरह से हमारे यहाँ घुस रहा है और खुलकर वो हस्तक्षेप करना उसने शुरू किया है और ये उसी के पीछे नाच रहा है तो इनको तो कोई मतलब चिमटी से छूने वाला नहीं है। अगर इनके अलावा कोई विकल्प है तो जरा वो लोग बताओ इसके बारे में।
बिल्कुल, इस विकल्प को बताएँ, लेकिन ये कितना खतरनाक है। और मुझे लगता है कि ये सर एक दिन का एक घंटे के सोच में ये नहीं समेटा जा सकता। ये समझना पड़ेगा इस बात को, मुझे लग रहा है एक दिन सुरक्षा को लेकर के भी। ये इस देश आज देश सेफ़ जोन में है। 2004 से लेकर के 12 तक के दौर को देख लीजिए, हर जगह सीरियल ब्लास्ट, हर जगह दंगे, जान की तो कोई कीमत ही नहीं थी।
मैं नहीं मनी हाँ नहीं वो उससे पहले जरा ए, एक एक ही आंकड़ा उसका भी सुन लीजिए कि इन्होंने दस साल में सेना को जो बजट हम लोग रक्षा बजट जिसको डिफेंस बजट कहते हैं उसमें हम लोगों ने देखा कि इन्होंने जो दस साल में था congress ने इसने साढ़े बारह बारह लाख करोड़ रुपए दिए थे ट्वेल्व पॉइंट फाइव लाख करोड़ और narendra modi ने इससे तीन गुना ज़्यादा यानी दस साल की मैं बात कर रहा हूँ अभी ग्यारहवें साल के बजट मैंने शामिल नहीं किया दस साल में उन्होंने साढ़े सैंतीस लाख करोड़ रुपए सेना को दिए थे बजट के रूप में। तो अगर ये इन्फ्लेशन की भी बात करिए तो कोई तीन गुना ज़्यादा इन्फ्लेशन इस देश में नहीं हुआ है। तो ये फ़र्क है, ये ये आदमी का दृष्टिकोण है कि हमारी सेना को क्या चाहिए, कैसे चाहिए और कितना चाहिए, ये narendra modi ने समझा और आज उसी का नतीजा है जो अभी आपको मन, मनीष जी बता रहे थे।
बिल्कुल, हम तो वो छू ही नहीं पाए कि सनातन भारत में क्या कुछ बदला। हम तो राम मंदिर को छू ही नहीं पाए, हम तो इस बदले दौर में वो छू ही नहीं पाए कि हमारी आत्म, कई लोग तो कहते हैं कि हमें और कुछ नहीं चाहिए, मोदी काल में हमें राम का मंदिर मिल गया, काशी का कायाकल्प हो गया, उज्जैन से लेकर के पूरे कॉरिडोर बन गए। सनातन भारत, कई लोग कहते हैं हमें हिंदू राष्ट्र चाहिए, ऐसा सनातन भारत की कल्पना भी नहीं की होगी। 500-700 साल से हम जिस राम मंदिर का इंतजार कर रहे थे, वो सपना भी तो पूरा हुआ। क्या यदि मोदी काल नहीं होता तो क्या सुप्रीम कोर्ट की हैसियत थी कि कभी ये चीजें पूरा हो पाता?
नहीं नहीं 2014 तक उसने फ़ाइल पलटी नहीं थी, मैं कई बार बता चुका हूँ, कई बार अपना ज़िक्र करता हूँ जब भी आता है, कितना हो तो जाके जरा दोबारा सर्च कर लीजिएगा कि 2009 का फैसला आया है 2010 में 2010 में फैसला, अक्टूबर 2010 में फैसला आया है और 2014 तक सुप्रीम कोर्ट ने वो फ़ाइल पलटी नहीं थी कि देखें इसमें है क्या।
2010।
वो आके चार साल से अपील वैसी ही पड़ी हुई थी। तो ये मनीष जी, मैंने कहा ना कि मैं फिर वही बहुत ज़्यादा कठोर शब्द इस्तेमाल नहीं करना चाहता कि हाँ ये भी दलाल ही उन्हीं लोगों के ये जरा भेष बदल के आए हैं कि कैसे इनको दूसरे तरीके के रूप में उतारा गया है। इसके अलावा क्या कहूँ?
बिल्कुल। और 2000 इतना ही नहीं 2018 में जब जस्टिस मिश्रा ने बेंच बनाए कि राम मंदिर को हम सुनवाई करेंगे तो सिब्बल ने अपनी वो ताकत दिखाई कि कहा नहीं, जब तक चुनाव नहीं होता है तुम्हें हम छूने नहीं दूँगा। और एक सिब्बल के सामने पूरा सुप्रीम कोर्ट नतमस्तक हो गया। तो जिनको ये भ्रम है कि राम मंदिर पर फैसला सुप्रीम कोर्ट के कारण आया, वो समझ लीजिए कि सिब्बल के सामने सुप्रीम कोर्ट नतमस्तक हुआ, सीजीआई रिटायर हो गए इस डर से कि उनके ऊपर महाभियोग ला देगा सिब्बल संसद के अंदर, महाभियोग की तैयारी हो गई। दूसरा सीजीआई आया जो congress का पूरा खानदान जिसका भी congress का था, उसके ऊपर सेक्सुअल हेरासमेंट का केस चलना शुरू हो गया क्योंकि उसने राम मंदिर छू दिया था।
हम्म। हाँ।
तो सोचिए कि जिनको ये भ्रम है कि राम मंदिर पर तो सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दे दिया, 2019 में जब सरकार आई फिर इस पे सुनवाई हुई और राम मंदिर बन पाया। आज सर ये भी तो बात है कि राम मंदिर, काशी कॉरिडोर, कृष्ण जन्मभूमि में जो कुछ भी हो रहा है, उज्जैन, ये हमारे धार्मिक जो तीर्थ स्थल है, उसने हमारे आम सनातनियों के अर्थतंत्र को मजबूत कर दिया है, भारत के अर्थतंत्र को। ये भी मोदी काल की उपलब्धि है, जो ये कहते हैं कि मोदी को जाना चाहिए।
ये मनीष जी एक एक विषय जिसकी आप बात कर रहे हैं, ये एक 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 विषय पर एक पूरे एक दिन के एक घंटे की एक एक शो की ज़रूरत हो सकती है।
एक एक शो की जरूरत है।
अब जैसे इसी की मैं बात करूँ हिंदू की धर्म के ऊपर, तो मैं एक लाख करोड़ रुपए का आपको राशि बताने जा रहा हूँ जो ऑलरेडी इस पे खर्च हो रही है, कोई प्रोग्राम नहीं, कोई योजना नहीं है। मैं बता, जैसे आप जो केदारनाथ की बात करते हैं तो केदारनाथ धाम का जो वो एक्सप्रेस वे बन रहा है, चार ऑल वेदर बनेगा, यानी आप किसी भी मौसम में जाइए, आज की तारीख मौसम में बंद हो जाता है, तो वो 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 जो आपका जो एक्सप्रेस वे है वो बारह बारह हजार बारह चौदह हजार करोड़ का है। और वो जो मनीष जी दूसरा काम है वो भी मेरे ख्याल से फिर वो जिस दिन बन के तैयार होगा तब लोग याद करेंगे कि narendra modi इस देश को क्या देकर गए हैं, क्या देकर गए हैं। ये अद्भुत योजना है कि वो जो ट्रेन की ट्रेन जा रही है बाबा के धाम तक, केदारनाथ के लिए वो जो ट्रेन बन रही है, और वो वो भी काम शुरू हो गया। उसका बजट मालूम है आपको कितना है? उसका बजट है पचास हजार करोड़ रुपए, और जिस समय तक वो कंप्लीट होगी तो मेरे ख्याल से पचास हजार करोड़ से ज्यादा पैसे खर्च होंगे उस पूरे प्रोजेक्ट को खत्म पूरा होने में। तो साठ हजार करोड़ रुपए का तो मैं सिर्फ आपको सामने बता रहा हूं, जो तत्काल है सामने। चार पांच हजार करोड़ को आप अयोध्या, चार ही पांच हजार करोड़ में आप आ जाइए बनारस, तो ये एक लाख करोड़ रुपए तो आपको प्रत्यक्ष नजर आ रहा है जो सामने है। प्रधानमंत्री मोदी ने सिर्फ हिंदुत्व के लिए, सनातन धर्म के लिए किया है। तो जो जो इन पे उंगली उठा रहे हैं वो जरा वो आकर बताएं कि उनके पास कौन सा बड़ा प्रोग्राम है जो बड़ा छूट गया, जो बड़ा छूट गया। तो ये मनीष जी बेहूदगी की बात करते हैं। मैंने कहा था कि इस पे अलग करेंगे तो हर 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 मुद्दे पर पूरे एक, एक समय पूरा एक घंटा चाहिए। तो ये इस तरह की मूर्खतापूर्ण बातें जो करते हैं, ये आज इसीलिए हम लोगों ने बात की कि कम से कम ये अपना मुंह तो बंद रखें।
बिल्कुल, हमने ये प्रयास ही किया और मुझे लग रहा है कि एक घंटा बहुत छोटा पड़ गया ये शो। इस बात को समझने के लिए आपने एक लाइन लिया है कि सर लोग याद करेंगे कि मोदी इस देश को क्या देकर गए। एक शो हम लोग उसी पे सिर्फ करेंगे कि लोग याद करेंगे कि मोदी इस देश को क्या देकर गए।
हाँ, ये
तो जब आप ये सोचते हैं और आप ये नैरेटिव बनाते हैं कि इस मोदी को जाना होगा, वो सचमुच कितना खतरनाक खेल खेल रहे हैं।
हाँ, बिल्कुल।
इस मोदी को जाना होगा, इस योगी को जाना होगा, तो मुलायम पुत्र को आना होगा, लालू के नौमी फेल को आना होगा।
हाँ।
सोचिए, स्टालिन को रहना होगा।
मतलब कि हाँ, क्या भी क्या
ये कितना भयावह खेल है। रूह कांप जाती है जब Uttar Pradesh में आप एक मिनट के लिए कल्पना कर लीजिए कि योगी के जगह पर कोई और आ जाएगा, रूह कांप जाती है। मुझे तो कई बार लगता है कि अब सब इन सब के सब सपने होंगे कि अब ये लौट कर आएंगे, लेकिन जो ये खतरनाक खेल खेलते हैं अपने स्वार्थ के लिए कि वो सेट नहीं हो पा रहे हैं। अरे अपने परिवार से पूछो, खुद से अकेले में पूछो कि क्या कुछ बदला है अपने स्वार्थ के लिए कि वो सेट नहीं हो पा रहे हैं। ये सनातनी खेल है सर। मुझे लगता है कि इसे कई खंड में करने की जरूरत है। आपने एक बढ़िया लाइन ले लिया कि लोग याद करेंगे कि मोदी इस देश को क्या दे करके गए।
क्या दे क्या गए, हाँ बिल्कुल।
आमतौर पे तो देश को कोई क्या दे देगा, लेकिन फिर भी इस भटके हुए राष्ट्र को जहां जहां सर ये लोग लोग कहते हैं मेरा नाम मेरा नाम सतीश चंद्र मिश्र है लेकिन मैं हूं सेकुलर, मेरा नाम MANISH THAKUR है लेकिन मैं हूं सेकुलर, ये बोलना पड़ता था आपको।
नहीं ये तो हाँ हाँ हाँ।
सोचिए, कल्पना करिए, इस धरती पर एक सनातन ही है जो धर्म से, जो जन्म से ही, जो जिस जहां आप ईश्वर को माने ना माने, आप मूर्ति पूजा करें ना करें, आप राम के भक्त हो कृष्ण के भक्त हो, आप हिंदू हैं। उसे ये डराया गया और एक नैरेटिव बनाया गया कि ये जो छोटा पैजामा वाला है इस देश में कि वो सेकुलर है। मैंने सर देखा प्रेस क्लब से लेके कई जगहों पे ऐसे ऐसे लोग जो आपसे मेरे कई ऐसे साथी सनातनी हैं, मैं पूजा पाठ घर में नहीं करता, वो छोटे पजामा साथी को कर रहा है, बहुत अच्छा करते हैं आप, लेकिन वो खुद पांच वक्त का नमाज पढ़ रहा है और वो कह रहा है कि मैं सेकुलर हूं और आप भी सेकुलर हैं क्योंकि आप अपने घर में मूर्ति नहीं रखते, पूजा पाठ नहीं करते।
हम्म।
इस नैरेटिव को तोड़ा गया है। लोग, मुझे याद है सर कि सनसनीबाज ने मुझे कहा था कि मैं जब टिक्का लगा के नवरात्र में गया था तो कहा था ये पत्रकार हो कि घसियारे हो, ये तुम घंटी बजाने वाले हो क्या? जैसे अपमानित किया था मुलायम और लालू ने लाल योगी आदित्यनाथ को। आज वो योगी आदित्यनाथ प्रतीक है। जब मैं देखता हूं भगवा में तो ये बदला है। मुझे लग रहा है कई फेज में करना होगा सर इस विश्लेषण को समझने के लिए। आपने बहुत बेहतर तरीके से इसे बताने की कोशिश की। हम लोगों ने एक नैरेटिव को, षड्यंत्र को काटने का एक छोटा सा प्रयास किया है।
हाँ।
और हमारे व्यूअर्स से कहेंगे कि इसे इस ये ये एक सिर्फ एक शो नहीं है कि आठ नौ हजार दस हजार लोग देख रहे हैं।
इसे पहुंचाने की जरूरत है ज्यादा से ज्यादा लोग, और ये जो नहीं भीड़ में पहुंचाने की जरूरत नहीं है, सेलेक्टिव लोगों तक इसे पहुंचाने की जरूरत है जो इस देश की दिशा निर्देश को तय कर सके।